Hello and welcome back to my channel. I hope you all are doing good. और अगर आप मेरे Video को पहली बार देख रहे हैं, मुझे पहली बार देख रहे हैं, तो my name is Pragya और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अब बात कर लेते हैं आज के Video के बारे में। तो आज का जो Video है उसमें हम बात करने वाले हैं ice cubes के बारे में कि हम अपने स्किन पर कैसे उनको अप्लाई कर सकते हैं। तो अब हम बात करेंगे Green tea ice cubes के बारे में। हम Green tea ice cubes को कैसे बना सकते हैं और कैसे उनको अपने Face पर अप्लाई कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि हमें Green tea ice cubes क्यों लगाना है Face पे, हमें ज़रूरत क्या है Green tea ice cube लगाने की और उनको बनाने की और इतना मेहनत करने की। तो पहले ये जान लेते हैं, उसके बाद हम उनको बनाना और लगाना देखेंगे। तो बात कर लेते हैं पहले Green tea ice cubes के बेनिफिट्स की। सो बेनिफिट नंबर वन, अगर आप गर्मी में धूप में कहीं से बाहर आ रहे हैं तो आपकी स्किन बहुत इरिटेट हो गई है, धूप से वो थोड़ी सी जल गई है या थोड़ा सा जो बर्निंग सेंसेशन होता है ना, कई बार हम धूप से आते हैं और हमारा Face ऐसे लगता है जैसे जल गई है हमारी स्किन, तो आप उसको अप्लाई कर सकते हैं घर, उससे आपको उस बर्निंग सेंसेशन से छुटकारा मिलेगा और आपको कूलिंग इफ़ेक्ट वो देगी। और ऐसा नहीं है कि आप Face पर ही, अगर आपको हाथों पे कहीं भी आपको अगर लगाना है, नेक पे कहीं भी आपको लगाना है, जहाँ भी आपको लग रहा है कि सन रेज़ की वजह से हमें बर्निंग सेंसेशन हो रहा है और कुछ जल रहा है, तो आप वहाँ पर उसको अप्लाई कर सकते हैं। Okay, so benefit number two, अगर आपके अंडर आई डार्क सर्कल हो रहे हैं, अगर आपकी आंखों के नीचे यहाँ पर थोड़ी सी स्वेलिंग आ जाती है, थोड़ा सा ऐसे लगता है कि बहुत थकी थकी सी आइज़ हैं, अगर आपके साथ भी ऐसा है तो आप ये आइस क्यूब वहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। आपके अंडर आई डार्क सर्कल को कम करने में भी ये आपकी हेल्प करेगी। Okay, so benefit number three, इसका जो नेक्स्ट यूज़ है हम कैसे कर सकते हैं। अगर आपकी स्किन डल हो रही है, थोड़ी एज के साथ साथ जो स्किन है वो भी थोड़ी लूज़ होने लग जाती है, तो आप स्किन टाइटनिंग के लिए भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। आप हर दिन रोज़ाना एक बार कम से कम दो बार भी कर सकते हैं। अगर आपको स्किन टाइटनिंग का इफ़ेक्ट चाहिए तो आप इसको रोज़ इस्तेमाल कर सकते हैं, दिन में एक बार या फिर दो बार। ओके, सो जो इसका नेक्स्ट यूज़ बेनिफिट जो भी आप कहना चाहें वो कह सकते हैं। जो हम नेक्स्ट इसको यूज़ कर सकते हैं वो है, अगर आपकी स्किन एक्ने प्रोन है, आपको बहुत जल्दी जल्दी पिंपल्स आ जाते हैं, तो आप ये आइस क्यूब यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि जिनकी ऑयली स्किन होती है उनको बहुत जल्दी एक्ने एक्ने निकल आते हैं और पिंपल्स निकल आते हैं।
अगर आपकी स्किन है।
तो अगर आपको पिंपल्स की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो आप ये करके देखिए, आपको पता चलेगा कि आपको पहले से पिंपल्स और एक्ने कम आ रहे हैं। और हो सकता है धीरे-धीरे जब आप इसको रेगुलर यूज़ करेंगे तो एक टाइम के बाद आपको पिंपल्स आना भी बंद हो जाएं।
उसके बाद जो इसका नेक्स्ट यूज़ है वो है हमारे ओपन पोर्स को श्रिंक करने में। अगर आपके पोर्स हैं बहुत ज़्यादा, एक्चुअली पोर्स तो सबको होते हैं क्योंकि जो हमारे स्किन के ऊपर रोम छिद्र होते हैं उन्हीं को हम पोर्स कहते हैं, लेकिन जब वो बहुत ज़्यादा बड़े हो जाते हैं तो वो बहुत ही अच्छे नहीं दिखते हैं और Face के ऊपर बहुत गंदे दिखते हैं। तो अगर आपको ओपन पोर्स की प्रॉब्लम है तो आप डेली आप आइस क्यूब यूज़ करिए अपनी स्किन के ऊपर और पूरे Face के ऊपर यूज़ कीजिए, लेकिन जहाँ पर आपको ओपन पोर्स की प्रॉब्लम है, जैसे कि यहाँ पर, यहाँ पर, जहाँ भी है, तो आप वहाँ पर उसको ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करिए। उससे क्या होगा कि आपके जो पोर्स हैं वो धीरे-धीरे श्रिंक होंगे और ये बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी है ओपन पोर्स के लिए। तो आप ओपन पोर्स अगर आपकी स्किन के ऊपर हैं तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। यूज़ नंबर नेक्स्ट, अगर हमारी स्किन के ऊपर हम इसको यूज़ करते हैं रेगुलर तो ये हमारी स्किन के ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है। अगर आपकी स्किन का ब्लड सर्कुलेशन अच्छा है तो आपके Face पर ग्लो आता है। तो अगर ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होगा तो आपका Face निखरा हुआ दिखेगा, ग्लोइंग दिखेगा अंदर से ही, जो कि आपने किसी मेकअप के साथ वो ग्लो नहीं आएगा, वो आपकी खुद की स्किन का ग्लो होगा। तो आप इसके लिए भी ये ice cubes यूज़ कर सकते हैं। ओके, सो इसका जो यूज़ नंबर नेक्स्ट है वो है अगर आपकी स्किन है बहुत ज़्यादा ऑयली, बहुत ज़्यादा ऑयल निकलता है तो आप इस आइस क्यूब को यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी स्किन में से ऑयल बहुत ज़्यादा निकल रहा है तो क्या है कि वो पिंपल्स भी होंगे, बहुत ज़्यादा आपकी स्किन जो है वो डल दिखाई देगी। तो आप अगर ये रेगुलर यूज़ कर रहे हैं तो आपके ऑयल को कंट्रोल में लाएगा। तो अगर आपकी स्किन ऑयली है, और मैं कहूँगी अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आपको ज़रूर ये ice cubes यूज़ करने चाहिए। आपके लिए तो बहुत सारी चीज़ों में ये फ़ायदा करने वाली चीज़ है, तो आप इसको यूज़ करके देखिए, आपको ज़रूर फ़ायदा दिखेगा। ऐसा नहीं है कि ड्राई स्किन वाले इसको यूज़ नहीं कर सकते हैं, मेरी खुद की स्किन ड्राई है लेकिन मैं इसको यूज़ करती हूँ। लेकिन ऑयली स्किन वालों की बहुत सारी चीज़ों से ये उनको निजात दिलाएगा जिनसे वो छुटकारा पाना चाहते हैं। ड्राई स्किन वाले भी डेफिनेटली इसको यूज़ कर सकते हैं, उनको भी अपनी स्किन की बहुत सारी चीज़ों में इससे फ़ायदा मिलेगा। जैसे कि आपको अगर ओपन पोर्स हो रहे हैं, अगर आपकी स्किन डल दिख रही है, आपकी स्किन पर ग्लो नहीं है, बहुत सारी चीज़ों में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद इसका जो नेक्स्ट यूज़ है और लास्ट यूज़ है जो कि मैं बताने वाली हूँ वो है मेकअप से पहले। अगर आप मेकअप कर रहे हैं और गर्मियों के टाइम में हमारा मेकअप जो है वो बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग नहीं होता है और पसीना ज़्यादा निकलता है तो हमारा जो मेकअप है वो ख़राब हो जाता है, बहुत जल्दी केकी दिखने लगता है। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, मेकअप करने से पहले एक से दो आइस क्यूब लेकर उन्हें हम अपने Face पर अच्छे से रब कर सकते हैं। उससे क्या होगा, हमारे जो पोर्स हैं वो श्रिंक हो जाएंगे। दूसरी चीज़, जो पसीना है वो बहुत लेट आएगा, जितना जल्दी जल्दी हमको आता है उसकी फ्रीक्वेंसी में कमी आएगी। उसकी वजह से जो हमारा मेकअप है वो ज़्यादा टाइम तक इंटैक्ट बना रहेगा अपनी जगह पर। तो ये तो हो गए हैं आइस क्यूब यूज़ करने के कुछ बेनिफिट्स और यूजेस, आप किस तरीके से इसको यूज़ कर सकते हैं, क्या-क्या आप काम में ले सकते हैं और क्या-क्या इसके फ़ायदे हैं। उसके बाद अब हम बात कर लेते हैं कि इस आइस क्यूब को बनाना कैसे है।
तो Green tea की आइस क्यूब बनाने के लिए ये मैंने हॉट वाटर लिया है और इसके अंदर मैं एक जो पैकेट है ये Green tea का वो डाल दूँगी। आप कोई भी Green tea यूज़ कर सकते हैं जो आप चाहें। इस Green tea bag को हम 10 मिनट के लिए इसी वाटर के अंदर छोड़ देंगे ताकि जो ये Green tea का जो सारा गुण है वो इस पानी के अंदर आ जाए। ओके, सो ये Green tea बन चुकी है और ठंडी भी हो चुकी है। अब हम इस Green tea bag को इसके अंदर से निकाल देंगे। उसके बाद अब हम इसको डायरेक्टली ऐसे ही इसका आइस क्यूब बना सकते हैं, लेकिन अगर आपकी स्किन ड्राई है, फ्लेकी है, तो आप क्या करिए, इसमें थोड़ा सा शहद डालिए, जैसा कि मैं कर रही हूँ। बस इतना ही। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप शहद मत डालिए और आप ऐसे ही इसको आइस क्यूब बना सकते हैं और अपने Face पे अप्लाई कर सकते हैं। आइस क्यूब बनाने के लिए अब हम इसको इसके अंदर पोर कर देंगे और फ्रीज़र में रख देंगे।
तो आइस क्यूब बनाना हमने देख लिया है। अब हम देख लेते हैं कि हम इसको अपने Face पर अप्लाई कैसे करें। पहली चीज़ तो ये है कि आप अगर अपने Face पर अप्लाई कर रहे हैं तो Face को क्लीन कर लीजिए, उसके बाद ही इनको अप्लाई कर लीजिए। अगर आपके Face पर मेकअप है, अगर आपके Face पर मॉइस्चराइज़र भी है तो भी मैं कहूँगी आप Face क्लीन करके, क्योंकि अगर आप कहीं बाहर से आ रहे हैं या फिर आपने सुबह से शाम तक पूरा दिन निकाल लिया, उसके बाद आप इसको यूज़ कर रहे हैं, तो आप पहले Face को क्लीन कर लें, उसके बाद ही इसको अप्लाई करें। सो, जो हमने Green tea ice cubes बनाई थी वो हमारी रेडी हो चुकी हैं। ये देखिए, मैं दिखाती हूँ, ये रेडी हो चुकी हैं और अब हम इनको यूज़ कर सकते हैं। तो यूज़ कैसे करना है, हम इसमें से एक आइस क्यूब को निकालेंगे, देखिए, और इसको मैं एक कॉटन के कपड़े के अंदर ऐसे लपेट दूंगी इसको, और उसके बाद मैं इसको अपने Face पर अप्लाई करूँगी ऐसे।
हमें उस जगह पर अच्छे से रब करना है जहाँ पर हमारे पोर्स होते हैं, क्योंकि ये जो आइस क्यूब होते हैं ये पोर्स को श्रिंक करने में हमारी बहुत हेल्प करते हैं। तो इस तरीके से हम ग्रीन टी ice cubes को अपने Face पर अप्लाई कर सकते हैं। आपको इससे कोई इरिटेशन होने वाला नहीं है, तो आप एज it is face को छोड़ सकते हैं और अपना जो भी मॉइस्चराइज़र या मेकअप जो भी आपको अप्लाई करना है आप कर सकते हैं। तो ice cubes के यूजेस हमने देख लिए हैं, हमको बनाना कैसे है वो हमने देख लिया है, यूज़ कैसे करना है वो भी देख लिया है। तो कैसा लगा आपको ये Video मुझे ये ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में जाके। अगर Video पसंद आ गया है तो प्लीज़ Video को लाइक कर देना। और आज की Video में इतना ही, मैं आपसे मिलती हूँ मेरी नेक्स्ट Video में। Till then take care, bye.